आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज कहा है कि देश में उपचार को किफायती बनाना सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। श्री मोदी ने आज स्वास्थ्य और चिकित्सा अनुसंधान पर बजट उपरांत वेबिनार को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संबोधित करते हुए कहा कि आयुष्मान भारत और जन औषधि योजनाओं के कारण गरीबों और मध्यम वर्ग के रोगियों की एक लाख करोड़ रुपये से अधिक की बचत हुई है। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार ने स्वास्थ्य सेवाओं को केवल स्वास्थ्य मंत्रालय तक ही सीमित नहीं रखा है, बल्कि पूरे सरकारी तंत्र के लिए यह प्राथमिकता का विषय है। प्रधानमंत्री ने बताया कि पिछले वर्षों में 260 से अधिक मेडिकल कॉलेज खोले गए हैं, जबकि 2014 के बाद मेडिकल सीटों की संख्या दोगुनी हो गई है। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कल मुरैना में आयोजित जिला स्तरीय कार्यक्रम में लाडली बहना योजना की शुरुआत की। इस दौरान श्री तोमर ने कहा है कि ये योजना महिलाओं के सशक्तिकरण में मील का पत्थर साबित होगी। कार्यक्रम में मौजूद मुरैना जिले के प्रभारी मंत्री भारत सिंह कुशवाहा ने कहा है कि जिन माता बहनों को छह सौ रूपये पेंशन मिलती थी, उन्हें भी अब एक हजार रूपये दिए जाएंगे। उधर टीकमगढ़ में लाडली बहना योजना के शुभारंभ अवसर पर केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेन्द्र कुमार ने कहा है कि राज्य सरकार हर वर्ग के लिए कल्याणकारी योजनाएं चला रही है। गौरतलब है कि कल मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल में आयोजित राज्य स्तरीय कार्यक्रम में मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना का शुभारंभ किया था। इस योजना में ढाई लाख रुपए से कम आय और पांच एकड़ से कम जमीन वाली महिलाओं के पच्चीस मार्च से फॉर्म भरे जाएंगे, जबकि जून महीने से प्रतिमाह खाते में एक एक हजार रुपए डाले जाएंगे। पेंशन और पेंशनभोगी कल्याण विभाग डीओपीपीडब्ल्यू और बैंक ऑफ बड़ौदा द्वारा आज भोपाल में बैंकर्स जागरूकता कार्यशाला का आयोजन किया जा रहा है। केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह के मुख्य आतिथ्य में आयोजित इस कार्यशाला में पेंशन नियमों में हुई संशोधनों के बारे में जागरूक किया जाएगा। गौरतलब है कि केंद्र सरकार ने पेंशन नीति के साथ साथ पेंशन संबंधी प्रक्रियाओं के डिजिटलीकरण में बड़ी संख्या में कल्याणकारी उपाय किए हैं। रंगों का त्योहार होली बुधवार को मनाया जाएगा। कल रात पारंपरिक श्रद्धा भाव के साथ जगह जगह होलिका दहन की जाएगी। गौ संवर्धन बोर्ड की कार्य परिषद के अध्यक्ष स्वामी अखिलेश्वरानंद गिरी ने प्रदेश के नागरिकों से अपील की है कि होलिका दहन में गौ काष्ठ और कंडों का उपयोग करें। उन्होंने कहा कि हमारी गौशालाओं में पर्याप्त मात्रा में सस्ते दामों पर ये सामग्री उपलब्ध है। गौ काष्ठ और कंडे के विक्रय से गौशालाओं की आमदनी होगी और वे आत्मनिर्भर बनेंगी। उन्होंने कहा कि हरे भरे वृक्षों को न काटें। आगरमालवा से हमारे संवाददाता ने बताया कि जिले में होली का त्योहार अनूठे तरीके से मनाया जाता है। इसके लिए क्षेत्र में हलवाइयों की दुकानों पर इन दिनों शक्कर के गहने बनाए जाते हैं। इन गहनों को ग्रामीणों द्वारा विशेष रूप से खरीदा जा रहा है। परंपराओं के तहत इन गहनों को पहनकर होलिका की पूजा की जाती है।
अब खबर मौसम की। पिछले दो दिन से प्रदेश के कई जिलों में तेज बारिश हुई। बैतूल से हमारे संवाददाता ने बताया कि जिला मुख्यालय बैतूल सहित विभिन्न क्षेत्रों में शनिवार शाम को शुरू हुई बारिश का सिलसिला रविवार को भी जारी रहा। उधर धार में बिजली गिरने से एक महिला की मौत हो गई। ग्वालियर में तेज आंधी चली। बारिश और आंधी की वजह से खेतों में खड़ी गेहूँ की फसल बिछ गई। इससे फसलों को खासा नुकसान हुआ है। मौसम विभाग ने भोपाल, ग्वालियर, जबलपुर समेत प्रदेश के बीस जिलों में आज भी बारिश की संभावना जताई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। बुरहानपुर में कल मेगा आयुष्मान कैंप का आयोजन किया गया। सतना जिला शिक्षा अधिकारी नीरव दीक्षित ने बारहवीं कक्षा के फिजिक्स के पेपर आउट होने संबंधी खबर का खंडन किया है। खंडवा विधानसभा के ग्राम बम्हीर पंचायत सिवना में मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के तहत कल एक सौ चौंतीस कन्याओं का विवाह कराया गया। नर्मदापुरम में जिला अधिवक्ता संघ आज से बारह मार्च तक हड़ताल पर है। शिवपुरी जिले के ग्राम चमुहा में जिला विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा कल एक विधिक जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।